हेलो बचो आज मैं आप लोगों को क्लास 10 का जो आपको डीओ की तरफ से प्रैक्टिस पेपर एन्वल एग्जामिनेशन का मिला है सेशन 2022-23 का क्लास 10 का जो है मैट्स का वो करनाने वाली तो जैसे कि आप लोगों को बता है कि पेपर आपको दोनों ही मीडियम में मिला है से अभी हम सेक्शन एपर ही है कोशन 11 पर आजाते है अपने जल्दी से यहां आप से क्या कह रहा है इस कोशन में यदि तरिजा खंड का कौन 60 है तथा त्रिजा 3.5 से में तो चाप की लंबाई बताई तो आपको कौन दे रखा है और तरिजा दे रखी है तो चाप की लंब चाप के लंबाई आगई आपके पास प्रेक्स कोशन 12 पर आते हैं कि एक गोले का आयतन और सतह का श्या श्याप की लंबाई आपके पास 3.66 cm संख्यात्मक रूप से बराबर है तो गोले की तृजा बताओ कितनी योगी किरे एक जो गोले का आयतन है और उसका जो शेतरड़ ऑग्णा की एक पास थी गालना है कि कितना होगा तो पाई से पाई कार दिया, आर स्क्वेर से कार दिया, एक र बचा, तो 4 बाई 3 आर इस इकोर स्टू में 4 बचा, 4 से 4 भी कट गया, तो 1 अपॉन 3 आर इस इकोर स्टू 1, तो यहां से आर का मान निकल के कितना आ गया, 3, तो वो त्रीजा निकल गई आपकी, चलिए, नेक्स्ट में आपसे क्या कह रहे, यदि किसी बारंबरता सार्णी का मध्यक और भहुलुक क्रमा शहर 2629 है, तो इसका मध्य क्या हो, देखो, आपको मध्य निकालना है, और आपको मध्यक और भहुलुक दे रखा है, तो आपको पता है कि एक सूत्र होता है, इन तीन मध्यक माइनस भहुलुक के बराबर होते हैं, तो पहले वो चीज यहां पर लिख लेते हैं, उसके बाद इसको करेंगे, यहां पर आपके पास, जो सूत्र हो में पहले यहां पर लिख रहे हूं, जो जो गिवन है वो सब यहां पर लिख दो, यह आप ऐसी रहन दो, क्योंकि मध्य आपको यहां पर ग्यात ही करना है, यह आपको पहले से पता है, ट्वंटी सिक्स दे रखा है, यह आपको ट्वंटी नाइन दे रखा है, तो यह आजगा आपके पास सेवंटी एट माइनस तो यहां से मैं अपना मद्ध्य निकाल सकती हूं तो वह आजाएगा में पास 49 अपन में तू इसका मतलब 24.5 आपका अंसर क्लियर चलिए नेक्स्ट कोशन 14 में आपसे क्या कह रहें एक थैले में कार्ड है जिन पर 2,3,4 अप्टू 11 संख्या अंकित है थैले में इसे यथाचित रूप से एक कार्ड निकाला गया निकाले गए कार्ड पे एक आभज्य संख्या होने की प्रायक्ता क्या है देखो एक थ उसकी प्रायक्ता में तो अगर हम देखें तो इसमें अभज्य संख्या है कौन-कौनसी 1 एक थ्री है एक सबस्क्रणा लेवन टो तो तो अनुकुल परी नाम पाँच हैं और कुल परी नाम दस है क्योंकि लबाकि दो से ग्यारा तक के नंबर आप जब इनोंगे तो दस य कभी आपकी प्रायक्ता कितने आजाएगी एक बटे दो अ कि प्लियर चलिए मुशन फिफ्टीन पर यहां आप से क्या है यादी वन और एल्फा बहुपत के शुनांक इसके शुनांग तो उपको के आपको साइड नोच जे और Star आपको बता है कि जो शुनांगों का गुनंफन 3 आते हैं question number 16 पे, यहां आप से क्या कह रहा है, cos 0, cos 30, cos 45, cos 60 का मान ग्याद कीजे, तो इन सब के मान रख दो और गुना कर दो तो आ जाएगा, है ना, तो यहां पर रख देते हैं इसको, तो पहले लिख लेते हैं, कि cos 0 degree था, उसके बाद cos 30 degree था, फिर आपके पास cos 45 degree था, और फिर cos 60 degree था, तो cos 0 आपके पास 1 होते हैं, cos 30 आपके पास root 3 by 2 होते हैं, cos 45 आपके पास 1 upon root 2 होते हैं, और यह आपके पास 1 upon 2 होते हैं, तो यह जाएगा root 3, 4 root 2 नीचे आ जाएगा, अब परिमे करना पड़ेगा नीचे क्योंकि रूट नीचे आगय है हैं यहां पर आजागा फोर टू जा एट हो जाएगा न तो रूट सिक्स अपॉन एट आपका अंसर क्लियर कोशन नमबर सिक्सटीन चलिए कोशन नमबर सेवंटीन पर आते हैं बोलाकार गुबारे की त्रिजा आठ सेमी से बरकर बारा सेमी हो जाती है दोनों इस्थितियों में गुबारे के प्रिष्टे शेतरफल का अनुपात किया है देखो एक गुबारा है आपके पास उसकी त्रिजा जो है आठ से बारा हो की दोनों का शेतरफल अलग अलग हो से अलग निकले स्क्वार अब मैंने अपनी त्रीजा कि 12 सेंटीमीटर लेगी तो अब नया शेतरफल निकल के आएगा अब यह वाली त्रीजा रखनी पड़ेगी तो मेरा शेतरफल हो जाएगा यहाँ पर अगर सूत्र यही लगाऊंगी तो वह जाएगा 4 पाई और यहाँ जाएगा 12 का स्क यहाँ गया 8 इंटु 8 और नीचे आपके पास आगया 12 इंटु 12 इसको इससे काटा 2 और 3 फोर की टेबल से इसको भी तो 4 अपन 9 तो चार अनुपात 9 आपका यहाँ आनसर आ जाएगा ल संध प्यूफें तो क्लियर्ड औरल कोशन नमबर 17 सोटेंग व कोशन 18 में अपसे क्या करें एक फिश टेंक में पाँच मंचली और ना मद मचली हैं निकाली गई मचली के नर मचली होने की प्राइकता बताओ एक फिश टैंक है उसमें पांच जो है वो मेल फिश है और आठ जो है वो फीमेल वाली है तो बताओ जो आपने मेल फिश निकाली है उसकी क्या प्राइकता होगी तो मेल फिश है कितनी पांच ही तो है पांच है ना तो उपर तो पांच आ तो आपको पता है तो कोशन को आपकी पास अभिकतन और खरीद और शेयिए तो हुज स Eye Appometres जो लोग पराविक्तन पर किसी किताब का अंकित मूझ यृOً दस रूप बढने पर कोई व्यक्ति 121 00 में 10 किताब कम खरीद सक describes बिलकुल सही बात है अगर किसी किताब का मूले बढ़ जाता एक बारा सो रूपय तो क्रेमे बारखन में आप से क्या क्या रही हैं brake यह तो बिलकूल गलत है जब आपका यहां पर करिये मूल्य बढ़ गया हैं तो आप उसमें अढिक किताबी कैसे खरीद ओगे आप तो उसमें कम किताब खरीद पाऊगे जब आपका मूल्य बढ़ गया है तो यह गलत दे रखाए इसका मतलब इन अभीकतन तो सही दे रखाए लेकिन कारण आपको गलत दे रखाई तो यहां पर आपके पास क्या आजाएगा कारण आ सकते हैं तो इसका अंसर आजागा सी अभी गतन तो सकते हैं पर कारण आ सकते हैं क्लियर चली आते हैं कोशन नम्र 20 पर यहां आपसे क्या करें यह दि तरिवूज ABC और तरिवूज PQR सरवांग्सम हैं लेकिन वह सरूरी नहीं होता कि यह चीज्द आपको याद रखने हैं इसका अभी गतन बिल्कुल सही है कारण देखते हैं किरें सभी सर्वांगसम तिरिबुच सम्रूप होते हैं हां जैसा भी मैंने आपको बोला बिल्कुल होते हैं लेकिन सम्रूप तिरिबुचों का सर्वांगसम होना आवश्यक नहीं है हां बिल्कुल सही है यही चीज तो भी मैंने आपको बोली सरवांगसम तिरिबुच समरूप हो सकते हैं लेकिन समरूप तिरिबुच जरूरी नहीं है कि सरवांगसम हो तो यह दोनों ही चीज आपको सही दे रखे और यही इसकी explanation भी दे रहा है तो इसका answer आजएगा A अभीकतन और कारण दोनों ही सकते हैं क्लियर तो आज हमने कोशन 11 से 20 अपने कंप्लीट कर लिए कि अब नेक्स क्लास में मैं आपको इसका नेक्स सेक्षन कराने वाली है पूरा पेपर बहुत इंपोर्टन है बिल्कुल अच्छे से कीजिएगा कहीं भी दिक्कत लगती है तो कमेंट करके पूछ लीजेगा और वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक जरूर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा फ्रेंज के साथ शेयर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी